हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे द्वितीय कर्नाटक युद्ध, जो कि सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन ईस्वी के बीच हुआ था। इसके पहले हमने प्रथम कर्नाटक युद्ध पढ़ लिया है। तो सबसे पहले हम द्वितीय कर्नाटक युद्ध की पृष्ठभूमि देखते हैं। द्वितीय कर्नाटक युद्ध की नींव भारत में एंग्लो फ्रेंच प्रतिद्वंदिता के कारण रखी गई थी। यानी एंग्लो फ्रेंच का मतलब ये हुआ कि अंग्रेजी और फ्रांसीसी कंपनियों के बीच, या हम कहें अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच जो नोक-झोंक चल रही थी, उसी ने कहीं ना कहीं द्वितीय कर्नाटक युद्ध की नींव रख दी। प्रथम कर्नाटक युद्ध की समाप्ति के पश्चात भी भारत में दीर्घावधि तक शांति नहीं रही। वर्ष सत्रह सौ अड़तालीस में दक्कन के मुगल गवर्नर, अब ये देखिए, ये याद रखिएगा, दक्कन के मुगल गवर्नर थे एवं हैदराबाद के अर्ध स्वतंत्र नवाब निजामुल मुल्क की मृत्यु हो गई। जो हैदराबाद के निजाम थे उनकी मृत्यु कब हुई? सत्रह सौ अड़तालीस में। और जब उनकी मृत्यु हो गई तो उनके, उनकी यानी कि हैदराबाद की जो गद्दी थी वो खाली हो गई। अब उसको, उस सिंहासन को प्राप्त करने के लिए दो व्यक्तियों में संघर्ष हुआ, एक नासिर जंग, एक मुजफ्फर जंग। उसकी बात हम लोग आगे करेंगे। तो सत्रह सौ अड़तालीस में हैदराबाद के निजाम निजामुल मुल्क की मृत्यु हो गई। निजाम की मृत्यु के पश्चात उत्तराधिकार के लिए संघर्ष प्रारंभ हो गया तथा ब्रिटिश एवं फ्रांसीसी दोनों ने इस पर अपनी उम्मीदवारी प्रस्तुत की, जो कि विवाद का कारण बन गया। अब देखिए, अब उत्तराधिकार का संघर्ष शुरू हो गया हैदराबाद में, क्योंकि राजा तो मर गया एक प्रकार से, निजामुल मुल्क। अब दो व्यक्ति थे, एक तरफ फ्रांसीसी जाएंगे, एक तरफ अंग्रेज जाएंगे, और दोनों अपने अपने व्यक्ति को नवाब बनाना चाहेंगे। नवाब की मृत्यु के पश्चात उत्तराधिकार के लिए संघर्ष आरंभ हो गया। ब्रिटिश एवं फ्रांसीसी दोनों ने अपनी उम्मीदवारी प्रस्तुत की, जो कि विवाद का कारण बना। फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले, ये डुप्लेक्स जो लिखा है ये डुप्ले ही है, कहीं कहीं डुप्लेक्स लिखा मिलता है। फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले जो कि प्रथम कर्नाटक युद्ध में सफलतापूर्वक फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व कर चुका था, उसने अंग्रेजों को हराने के लिए स्थानीय राजवंशीय विवादों में दखल देकर दक्षिण भारत में अपनी शक्ति एवं फ्रांसीसी राजनीतिक प्रभाव बढ़ाने का प्रयास किया। अब देखिए, झगड़ा हो रहा था भारतीय रियासत, रियासत में, यानी हैदराबाद का अगर उत्तराधिकार का संघर्ष हो रहा तो दोनों लड़े, लेकिन अब इसमें फ्रांसीसी और अंग्रेज भी शामिल हो जाएंगे क्योंकि ये अपना प्रभाव बढ़ाना चाहते थे। परिणामस्वरूप द्वितीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ उनचास से चौवन तक लड़ा और अंग्रेजों ने दक्षिण भारत में अपनी स्थिति मजबूत कर ली थी इस युद्ध के बाद। अब कारण हम लोग देखते हैं, तो कारण मैंने आपको पहले ही बता दिया।
वही चीज़ इसमें फिर से लिखी हुई है। यह अवसर वर्ष 1748 में हैदराबाद के स्वतंत्र राज के संस्थापक, हैदराबाद के स्वतंत्र राज के संस्थापक भी थे निजामुल मुल्क, इनकी मृत्यु हो गई 1748 में। उसी वर्ष क्या हुआ, कर्नाटक के नवाब दोस्त अली के दामाद चंदा साहब की मराठाओं द्वारा रिहाई उत्पन्न हो गई। अब इसको मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ, फिर मैं आगे चलता हूँ। देखिए यहाँ पे दो क्षेत्र हैं, एक कर्नाटक एक हैदराबाद। तो हैदराबाद आपको मैंने समझा दिया कि 1748 में निज़ाम की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद उसके पुत्र और उसके पौत्र यानी नासिर जंग और मुजफ्फर जंग दोनों में सिंहासन को लेकर संघर्ष हो जाता है। तो ये हैदराबाद की कहानी हो गई। फिर दूसरा होता है कर्नाटक का विवाद। कर्नाटक में जो है कि अनवरुद्दीन का शासन था, मैंने आपको प्रथम कर्नाटक युद्ध में पढ़ाया था। अनवरुद्दीन कर्नाटक का नवाब था। अब वो शासन कर रहा था। इसी बीच हुआ क्या कि मराठों ने चंदा साहिब को छोड़ दिया, कैद कर रखा था मराठों ने चंदा साहिब को। चंदा साहिब को छोड़ देते हैं और चंदा साहिब कर्नाटक की गद्दी पर अपना दावा ठोकने लगते हैं। तो अब कर्नाटक पर भी दो व्यक्ति आ गए, एक चंदा साहिब और एक जो पहले से है अनवरुद्दीन। और मैंने बताया कि हैदराबाद में दो थे ही, नासिर जंग और मुजफ्फर जंग। तो अब ऐसे ही ये विवाद आगे बढ़ेगा और इसमें एक तरफ हो जाएंगे अंग्रेज, एक तरफ फ्रांसीसी और द्वितीय कर्नाटक युद्ध हो जाएगा। हैदराबाद में निज़ाम के पुत्र नासिर जंग, देखिए निज़ाम का पुत्र नासिर जंग को हैदराबाद की राजगद्दी पर बैठाने का नवाब के प्रपौत्र मुजफ्फर जंग ने विरोध किया। जब बात चली कि हैदराबाद के निज़ाम के पुत्र नासिर जंग को गद्दी पर बैठा दिया जाए तो उसके पौत्र ने विरोध कर दिया। पौत्र कौन था? मुजफ्फर जंग। उसने यह कहते हुए हैदराबाद की गद्दी पर अपना दावा पेश किया कि मुग़ल सम्राट ने उसे हैदराबाद के गवर्नर के रूप में नियुक्त किया है। मुजफ्फर जंग ने कहा कि देखिए मुग़ल सम्राट ने हमको नियुक्त किया है तो हम ही बैठेंगे, भले ही आप निज़ाम के पुत्र हैं, आप नहीं बैठेंगे। नासिर जंग से कहा कि आप भले ही निज़ाम के पुत्र हैं लेकिन आप नहीं बैठेंगे। क्यों? क्योंकि नियुक्ति हमारी हुई है तो बैठेंगे हम। तो ये झगड़ा चल रहा था। अब यहाँ कर्नाटक का हाल देख लेते हैं। इसके अतिरिक्त दक्षिण में कर्नाटक के नवाब पद के दो उम्मीदवार थे। यह एक सहायक पद था जो आधिकारिक रूप से निज़ाम पर निर्भर था। मतलब ये जो कर्नाटक था ये कहीं ना कहीं हैदराबाद के अंतर्गत ही आता था। हैदराबाद का निज़ाम ही इस पर शासन करता था, लेकिन वो अपने अंतर्गत एक छोटा नायब नवाब रखता था, नायब सूबेदार जिसको बोलते हैं, तो वही होता था कर्नाटक का नवाब। तो कर्नाटक कहीं ना कहीं हैदराबाद के अंतर्गत आता था और हैदराबाद मुगलों के अंतर्गत आता था।
तो अनवरुद्दीन को वर्ष सत्रह सौ तिरालीस में कर्नाटक का नवाब नियुक्त किया गया था। अनवरुद्दीन निजाम के अधिकारियों में से एक था। अनवरुद्दीन की नियुक्ति पर चंदा साहब को नाराजगी थी। चंदा साहब कर्नाटक के पूर्व नवाब दोस्त अली के दामाद थे। सत्रह सौ बत्तीस से उनतालीस तक जो नवाब था दोस्त अली, उसी के दामाद थे चंदा साहब। तो ये कह रहे थे भाई देखिए, इसलिए हमारा हक है क्योंकि हम दोस्त अली के दामाद हैं और दोस्त अली पहले नवाब रह चुके थे कर्नाटक के, तो इन्होंने इस तरह अपना दावा ठोका। अब देखिए गुट कैसे बटा। फ्रांसीसियों ने दक्कन एवं कर्नाटक में मुजफ्फर जंग एवं चंदा साहिब को समर्थन दिया। यानी कि हैदराबाद में फ्रांसीसियों ने किसका समर्थन किया? पौत्र का, यानी कि मुजफ्फर जंग, हाँ मुजफ्फर जंग का। और कर्नाटक में किसका साथ दिया? चंदा साहब का। जबकि अंग्रेज़ों ने हैदराबाद में नासिर जंग का साथ दिया और कर्नाटक में अनवरुद्दीन का साथ दिया। अब देखते हैं युद्ध होता है और युद्ध के परिणाम क्या होते हैं। मुजफ्फर जंग, चंदा साहब, फ्रांसीसी एक तरफ थे। इन तीनों की संयुक्त सेना ने वर्ष सत्रह सौ उनचास में अंबूर के युद्ध में, वेल्लोर के पास है अंबूर नामक स्थान, वहाँ पर युद्ध हुआ और उसमें अनवरुद्दीन पराजित हो गया। यानी फ्रांसीसी का जो नवाब था, सॉरी कर्नाटक का जो नवाब था अनवरुद्दीन, कर्नाटक का जो नवाब था अनवरुद्दीन, उसको फ्रांसीसियों ने मार गिराया, पराजित करके उसकी हत्या कर दी गई। नवाब युद्ध में मारा गया और इसका जो अनवरुद्दीन का जो बेटा था, पुत्र था मोहम्मद अली, वो भाग गया। कहाँ भाग गया? त्रिचनापल्ली भाग जाता है अपनी जान बचाकर, क्योंकि जब अनवरुद्दीन मारा जा रहा था तो उसने अपने नवाब की दावेदारी हेतु वारिस के रूप में अपने बेटे को कहा कि तुम भाग जाओ, नहीं तो कोई हमारा वारिस ही नहीं बचेगा। तो मोहम्मद अली को भगा दिया एक प्रकार से और वो चला गया त्रिचनापल्ली। मुजफ्फर जंग को हैदराबाद के निजाम एवं दक्कन के सूबेदार के रूप में पदारूढ़ किया गया। यानी अब चूँकि अनवरुद्दीन मारा गया और उधर जो संघर्ष चल रहा था हैदराबाद में, उसमें फ्रांसीसी जीत गए, तो वहाँ पर यानी हैदराबाद में मुजफ्फर जंग को निज़ाम बनाया गया और डुप्ले को कृष्णा नदी के दक्षिण में स्थित सभी मुगल क्षेत्रों का गवर्नर नियुक्त किया गया। डुप्ले फ्रांसीसी गवर्नर था, तो जब फ्रांसीसियों की विजय हुई तो उसका श्रेय किसको दिया जाएगा? डुप्ले को हुई। तो जब डुप्ले ने मुजफ्फर जंग को हैदराबाद का नवाब बनाया तो मुजफ्फर जंग ने बहुत सारी रियायतें दी डुप्ले को, जैसे मुगल क्षेत्रों का गवर्नर बना दिया, पुदुचेरी के आसपास के क्षेत्र एवं उड़ीसा तट पर भी कुछ फ्रांसीसियों को क्षेत्र दिए गए।
हालांकि कुछ महीने बाद मुजफ्फर जंग की हत्या कर दी गई और फ्रांसीसियों ने मुजफ्फर जंग के चाचा सलाबत जंग को नए निजाम के रूप में पदारूढ़ किया। जब मुजफ्फर जंग की मृत्यु हो गई तो मुजफ्फर जंग के चाचा थे सलाबत जंग, उनको फ्रांसीसियों ने बना दिया। फ्रांसीसियों ने मोहम्मद अली को त्रिचनापल्ली में घेर रखा था। मैंने बताया था अभी, याद कीजिए कि जब अनवरुद्दीन मारा गया कर्नाटक का नवाब, तो उसका बेटा मोहम्मद अली त्रिचनापल्ली में भाग गया था। फ्रांसीसी उसका पीछा करते हुए त्रिचनापल्ली के दुर्ग को घेर लेते हैं। अब अंग्रेज़ों को कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या करें, क्योंकि वो सब तरफ से हारते ही जा रहे थे। तो उसी में से एक छोटा सा अधिकारी था क्लाइव, जिसको रॉबर्ट क्लाइव कहते हैं। उसने कहा कि देखिए त्रिचनापल्ली पर फ्रांसीसियों ने घेर रखा है, अगर उस, उस वहाँ से दबाव हटाना है तो हमें कर्नाटक की राजधानी अर्काट पर अचानक हमला करना चाहिए। कर्नाटक की राजधानी अर्काट जो है फ्रांसीसियों के कब्जे में थी, तो इस पर अगर हम हमला करें तो जो त्रिचनापल्ली की सेना है फ्रांसीस, फ्रांसीसियों की, वो अर्काट पे आ जाएगी और वहाँ मोहम्मद वेग जो है वो सुरक्षित बाहर आ सकता है। तो वही हुआ, अंग्रेज़ों ने अर्काट के किले को घेर लिया त्रिचनापल्ली पर सैन्य दबाव को हटाने के लिए, और अंग्रेज जीत भी गए। कई युद्ध लड़ने के पश्चात मोहम्मद अली बेग ने चंदा साहिब की हत्या कर दी और बाद में कर्नाटक का नवाब बना। मोहम्मद अली बेग जो था अनवरुद्दीन का बेटा, इसने चंदा साहिब की हत्या करवा दी और खुद कर्नाटक का नवाब बन गया। परिणाम में देख लेते हैं थोड़ा सा हम कि इसका क्या महत्व है, क्या परिणाम। तो डुप्ले, यहाँ डुप्लेक्स जो लिखा है ये डुप्ले ही है। डुप्ले की नीति के कारण फ्रांसीसी प्राधिकारी भारी वित्तीय घाटे के चलते परेशान थे। अतः सत्रह सौ चौवन में डुप्ले को वापस बुलाने का निर्णय लिया गया। भारत में फ्रांसीसी गवर्नर जनरल के रूप में चार्ल्स रॉबर्ट गोडेहियो को डुप्ले के स्थान ग्रहण करने के लिए भेजा गया। गोडेहियो ने अंग्रेजों के साथ बातचीत की नीति अपनाई और उनके साथ पुदुचेरी संधि पर हस्ताक्षर किए, यानी कि पुदुचेरी संधि हुई, जिसके तहत अंग्रेज एवं फ्रांसीसी देसी रियासतों के झगड़ों में आपस में हस्तक्षेप न करने पर सहमत हुए। मतलब अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों सहमत हुए कि अब देसी रियासतों का अगर झगड़ा होगा तो हम लोग उसमें नहीं फंसेंगे। इसके अतिरिक्त प्रत्येक पक्ष द्वारा संधि के समय के अपने अधिकृत क्षेत्रों की स्थिति बहाल की गई, यानी जो जो क्षेत्र जिसके कब्जे में पहले था उसको फिर से लौटाया गया उसको। यह स्पष्ट हो गया कि यूरोपीय सफलता के लिए भारतीय सत्ता का सहयोग आवश्यक नहीं था, बल्कि भारतीय सत्ता स्वयं यूरोपीय समर्थन पर निर्भर थी। तो इसका मतलब आप समझ जाइए, मतलब जो भारतीय सत्ता थी वो खुद ही कमज़ोर थी और वो किस पर निर्भर थी? यूरोपीय सेना पर। क्योंकि अब देखिए, कर्नाटक में युद्ध हो रहा है उत्तराधिकार का, हैदराबाद में युद्ध हो रहा है उत्तराधिकार का, तो आपस में नहीं सुलझा पा रहे हैं। फ्रांसीसी और अंग्रेजी सेना का सहायता लिया जा रहा है, इसका मतलब वो अपने आप में आत्मनिर्भर नहीं है। तो ये दूसरा कर्नाटक युद्ध था। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। इसके बाद हम लोग तीसरा कर्नाटक युद्ध पढ़ेंगे। और वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए।